नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम पाठ दो, मम परिवारः का अभ्यास कार्य कर रहे थे हम। इसका प्रश्न नंबर तीन देखिए कि प्रश्न नंबर तीन में प्रश्न देखेंगे। सबसे पहले चित्रे, चित्र में किम क्या किम क्या अस्ति है इति इसका, इसे वदंतु पढ़ें, लिखंतु च और लिखें। अब यहाँ पर जो है प्रश्न में है कि इन चित्र को देखें। ये चित्र जो है आपके सामने, सब बच्चे इस चित्र को पहले देखेंगे और चित्र को ध्यान से देखने के बाद शब्दों को भी देखेंगे, है ना। शब्दों को देखने के बाद ध्यान दें कि किन शब्दों में हलंत लगा है पीछे और किन शब्दों के पीछे विसर्ग लगी है। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि जहाँ पर पुल्लिंग शब्दों में माँ जब पीछे आ जाता है तो वहाँ पर पुल्लिंग शब्दों में नपुंसकलिंग, सॉरी, नपुंसकलिंग शब्दों में क्या लगता है? हलंत लगता है माँ के पीछे। और संज्ञा शब्दों में क्या लगता है? विसर्ग लगती है। ठीक है, तो आपने इस चीज़ का ध्यान देना, जो संज्ञा शब्द हैं उनके पीछे जो विसर्गें आ रही हैं और जहाँ पे न, नपुंसकलिंग है वहाँ पर हलंत लग रहा है, माँ के पीछे हलंत लग रहा है। अब हमने यहाँ पर ये सारे चित्र को अच्छे से देखा। सब बच्चे मेरे साथ इन शब्दों को पढ़ेंगे और इसकी हिंदी को समझेंगे। व्यजनम क्या है? व्यजनम इसको बोलते हैं पंखा। हम हिंदी तो चित्रों को देखकर भी समझ सकते हैं, लेकिन संस्कृत जो है हमें पढ़नी और लिखनी तभी आएगी जब हम इसको ठीक से बोलेंगे, देखेंगे। तो क्या है ये? व्यजनम, पंखा। दीपकः, दीपक। दीपकः, दीपक। वस्त्रम, कपड़े। वस्त्रम, कपड़े। दर्पणः, शीशा। दर्पणः शीशा भी बोल सकते हैं या दर्पण भी बोल सकते हैं इसे, दोनों ही ठीक है। अग्निः, आग। अग्निः, आग। पुस्तकम, किताब, पुस्तकम किताब। लेखनी, कलम, पेन भी बोल सकते हैं, कलम भी बोल सकते हैं। चमसः चम्मच, चमसः चम्मच। भूषणम गहने, आभूषण भी बोल सकते हैं, गहने भी बोल सकते हैं, ठीक है। घटिका, घटिका घड़ी, घटिका घड़ी। नेक्स्ट, चित्रम चित्र, चित्रम चित्र। द्वारम दरवाज़ा, द्वारम द के नीचे व, जो ये व है ये दिखता हमें आधा है लेकिन है ये पूरा, और द आधा जो दिखाई देता है हमें पूरा लेकिन है कैसा, आधा है, ठीक है। तो द्वारम दरवाज़ा। कंदुकम गेंद, कंदुकम गेंद। पात्राणम, पात्राणम, मेरे पीछे बोलिए, पात्राणम जूते, पात्राणम जूते। घटः, घटः घड़ा, घटा घड़ा। तो यहाँ पर देखिए सब बच्चे, आपने देखा संस्कृत के शब्दों में हम हिंदी वाले शब्दों को संस्कृत में क्या बोलते हैं और संस्कृत के शब्दों को हिंदी में क्या बोलते हैं। तो हमने ये सब शब्दों को संस्कृत और हिंदी में जाना कि संस्कृत में हम कैसे प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पर आ जाइए, प्रश्न नंबर एक इसमें था कि चित्रे किम किम अस्ति, चित्र में क्या क्या है, इति इसमें वदंतु बताएं, लिखंतु च और लिखें। अब यहाँ पर जो जो शब्द है हमने उसको लिखना भी है और पढ़ना भी है। आप सब बच्चों ने सबसे पहले तो इसमें बिल्कुल बीचों बीच ऐसे लाइन खींच लेनी है और लाइन खींचने की तरफ एक साइड पे आपने संस्कृत के शब्द लिखने हैं, ये जो लिखे हुए हैं, ठीक है, और फिर इसकी हिंदी लिखनी है। जैसे कि व्यजनम पंखा, दीपकः दीपक, वस्त्रम कपड़े, चित्रम चित्र, दर्पणः शीशा, अग्निः आग, पुस्तकम किताब, कंदुकम गेंद, पात्राणम जूते, भूषणम गहने या आभूषण, लेखनी कलम, घटिका, घड़ी, घटः, घड़ा, द्वारम, दरवाज़ा, चमसः, चम्मच। तो हमने इन्हीं लाइंस को बड़ा कर दिया, आगे तक लंबा खींच दिया और बीच में हमने पेन से ही लाइन खींच दी, स्केल से लाइन खींचेंगे। एक साइड पर आप संस्कृत के शब्द लिखेंगे, दूसरी तरफ क्या लिखेंगे, हिंदी के शब्द लिखेंगे। ये आप अपनी नोटबुक में भी करेंगे और साथ में बुक में भी करेंगे। ठीक है बच्चों, तो अब ये आपने ध्यान देना है कि मैंने तुम्हें इसमें क्या बताया था कि जो संज्ञा शब्द है, स्त्रीलिंग शब्द है, जिनके पीछे न अ की आवाज़ आती है, अ की मात्रा लगती है, या संज्ञा शब्द हैं, उनको हम स्त्रीलिंग शब्दों को हम जो है उसके पीछे विसर्ग लगाते हैं। लेकिन जो नपुंसकलिंग है, ना स्त्री है न पुरुष है, वहाँ पर म के पीछे हम क्या लगाते हैं, हलंत लगाते हैं। क्या लगाते हैं, हलंत। हलंत कहाँ लगता है, नपुंसकलिंग शब्दों के पीछे, जहाँ पर म सबसे शब्द में म सबसे अंत में आ रहा है और शब्द जो है नपुंसकलिंग है। नपुंसकलिंग ना स्त्री है ना पुरुष है, उसको हम बोलते हैं। स्त्रीलिंग से तो हमें स्त्री का बोध होता है और पुरुष पुल्लिंग से हमें पुरुष जाति का बोध होता है। तो ये दोनों में से किसी में भी नहीं आता, तो इसको क्या बोलते हैं, नपुंसकलिंग। ठीक है, और इसमें म पीछे लगता है और हलंत लगता है म के साथ। ठीक है, हो गया ये क्लियर आपको, क्योंकि ये बार बार मैं तुम्हें इसलिए बता रही हूँ कि संस्कृत में अधिकतर शब्द ऐसे ही आ रहे हैं, या तो फिर जिनके पीछे विसर्गे लगती हैं या फिर जो आते हैं हलंत वाले आते हैं। तो अगर आपको पता चल जाएगा कि हलंत वाला हलंत कहाँ लगता है, कि एक तो नपुंसकलिंग होगा शब्द, दूसरा है शब्द के पीछे म होगा, तो वहाँ पर हम हलंत लगा रहे हैं। और जो शब्द जहाँ संज्ञा शब्द भी है और स्त्रीलिंग भी है, ठीक है, तो वहाँ पर हम क्या लगाते हैं, विसर्गे लगाते हैं। विसर्गे लगाने का एक और भी है कि जहाँ पर आ की मात्रा आती है या बड़ी ई की मात्रा आती है या फिर स्त्रीलिंग शब्द है, तो वहाँ पर विसर्गे लगती हैं। तो संस्कृत में इन चीज़ों का आपको विशेष ध्यान देना है। तो यहाँ पर आपने ये शब्दों को देखा, इन शब्दों को फिर से पढ़ने की एक बारी कोशिश करेंगे हम। व्यजनम पंखा, चित्रम चित्र, दर्पणः शीशा, वस्त्रम कपड़े, दीपकः दीपक, अग्निः आग, पुस्तकम किताब, कंदुकम गेंद, द्वारम दरवाज़ा, पात्राणम जूते, भूषणम गहने, चमसः चम्मच, लेखनी कलम, घटिका घड़ी, घटः घड़ा। तो ये हमने शब्दों को संस्कृत और हिंदी शब्दों को जाना। अब आ जाइए प्रश्न नंबर चार। किम क्या, भवतः आप या भवत्याः, लड़की के लिए और लड़कों के लिए आया। ये लड़के, लड़की के लिए आया, लड़के के लिए आया भवतः और लड़की के लिए आया भवत्याः, ठीक है। तो गृहे घर में, अस्ति है, नास्ति नहीं है, इति लिखंतु, ये लिखिए, ठीक है, कि हमारे घर में, आपके घर में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या नहीं है, उसके बारे में बताना है। अगर है तो अस्ति लिखेंगे और नहीं है तो नास्ति। नहीं का अर्थ क्या है? नास्ति, और है का अर्थ क्या है? अस्ति। तो अब यहाँ पर क आता है लेखनी, कलम, अस्ति है, कलम है आपके पास, अस्ति, तो क्या लिखेंगे? अस्ति है। ख घटः घड़ा, अस्ति है, घटा अस्ति घड़ा है, आपके घर में है तो आप लिखेंगे अस्ति। यहाँ पर नहीं नास्ति लिखा हुआ है तो इस बच्चे के घर में घड़ा नहीं था, तो इसलिए इसने क्या लिखा है? नास्ति। आपने अपने बारे में बताना है कि आपके पास जो चीज़ है उसके बारे में आपने अस्ति नहीं है नास्ति का प्रयोग करना है। ग द्वारम दरवाज़ा अस्ति है, दरवाज़ा है, द्वारम अस्ति, द्वार दरवाज़ा है, अस्ति, क्योंकि आपके घर में दरवाजे होते हैं, ठीक है ना, तो हमने कहा अस्ति। घ चित्रम अस्ति, चित्र है, चित्रम चित्र अस्ति है, तो अस्ति है, क्योंकि आपके बहुत सारी फोटोग्राफ्स लगी होंगी, पेंटिंग्स लगी होंगी, तो वो सब क्या है? चित्र अस्ति, है ना। दर्पणः शीशा अस्ति है, शीश दर्पणः अस्ति शीशा है, अस्ति, दर्पण शीशा है, अस्ति है, है। च पात्राणां जूते अस्ति है, पात्राणाम अस्ति जूते हैं, अस्ति है। तो यहाँ पर हमने बताया कि जो चीज़ें हमारे पास हैं उनको हमने क्या लिखा है? अस्ति लिखा है, और जो चीज़ें हमारे पास नहीं है उनको हमने क्या लिखा है? नास्ति। ये आपने अपने हिसाब से देखना है कि आपके घर में क्या चीज़ें हैं क्या नहीं, उसके हिसाब से आपने लिखना है। अब आ जाइए प्रश्न नंबर पाँच, चित्र भी देखने हैं फिर आपने लिखना है। यहाँ पर है नामानी लिखत, नाम लिखिए, चित्र देखना है फिर यहाँ पर नाम लिखना है। क ये हमने क्या पढ़ा था? पंखा, पंखे को हम क्या बोलते हैं संस्कृत में? व्यजनम। तो यहाँ से हमने पीछे से देखकर, यहाँ से देखकर व्यजनम ठीक से लिखना है।
ख, पहले चित्र देखेंगे फिर लिखेंगे चित्र। ये क्या है? दर्पणः। कहाँ है दर्पणः? यहाँ लिखा हुआ है। यहाँ से देखकर आपने स्पष्ट और शुद्ध लिखना है दर्पणः, शीशा। नेक्स्ट है ग। यहाँ पर पहले चित्र देखिए, क्या किस चीज़ की है? किताब। किताब को क्या बोलते हैं? पुस्तकम। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? पुस्तकम। तो यहाँ से देखकर आपने शुद्ध रूप में क्या लिखना है? पुस्तकम। माँ है तो क्या आएगा पीछे? हलंत। पुस्तक कैसी चीज़ है? नपुंसकलिंग है। नपुंसक लिंग है। कौन सा लिंग है ये? ना स्त्रीलिंग है ना पुरुष है। तो क्या बताया आपको? नपुंसक लिंग। नेक्स्ट है, चित्र देखेंगे। दीप, दीपक। दीपक को क्या बोलते हैं? यहाँ पर दी क्या है? क्या बोलते हैं? दीपकः। क्या बोलेंगे? दीपकः। तो यहाँ से हमने शुद्ध शुद्ध लिखना है, दीपकः। नेक्स्ट आता है, ये क्या है? गेंद। हिंदी में गेंद कहते हैं, लेकिन संस्कृत में हम इसे क्या बोलेंगे? कंदुकम। कंदुकम। यहाँ पर भी माँ पीछे आ गया तो हलंत लगा है लास्ट में, माँ के साथ हलंत का प्रयोग, कंदुकम। ठीक है। नेक्स्ट हम चित्र देखेंगे, ये क्या है? कपड़े। ठीक है, कपड़ों को क्या बोलते हैं? वस्त्रम। क्या बोलते हैं? वस्त्रम। तो यहाँ पर शुद्ध रूप में क्या लिखेंगे? वस्त्रम। तो इस प्रकार से हमने देखिए यहाँ पर चित्र देखे, चित्र को देखकर हमने क्या लिखा? संस्कृत के शब्द लिखे। और चित्र को देखकर हमने क्या, हिंदी में हमने शब्दों के अर्थ जाने थे। चित्र में देखकर हमने बताया कि ये पंखा है, तो हमने पंखे को संस्कृत में क्या लिखते हैं? व्यंजनम। ये शीशा है हिंदी में, शीशे को संस्कृत में क्या बोलते हैं? दर्पणः। ये क्या चीज़ है? पुस्तक है। पुस्तक को हम संस्कृत में क्या बोलते हैं? पुस्तकम बोलते हैं। लिखा हमने। ये क्या है? दीपक है। तो दीपक को क्या बोलते हैं? दीपकः संस्कृत में, तो लिखा हमने दीपकः। गेंद है ये, गेंद को क्या बोलते हैं? कंदुकम। संस्कृत में क्या बोलते हैं? कंदुकम। ये क्या है? वस्त्र है। वस्त्र को हम संस्कृत में क्या बोलते हैं? वस्त्रम। तो बच्चों आपने यहाँ पर बहुत सारे शब्दों को संस्कृत में के साथ अपने हिंदी उसकी समझी, हिंदी के साथ उसकी संस्कृत समझी। तो ऐसे शब्दों के अर्थ हमने संस्कृत से हिंदी, हिंदी से संस्कृत को समझा। लेकिन हमने यहाँ पर क्या समझा, एक चीज़ और हमने देखी कि कौन-कौन से लिंग जो है वो प्रयोग में लाए जा रहे हैं। तीन तरह के लिंग बताए थे आपको मैंने, स्त्री पुल्लिंग बताया था, स्त्रीलिंग बताया था, नपुंसकलिंग बताया था। स्त्रीलिंग से स्त्री का बोध होता है, जहाँ पर स्त्री का पता चलता है उसको स्त्रीलिंग कहते हैं। पुल्लिंग जहाँ पर पुरुष जाति का बोध होता है उसको पुल्लिंग बोलते हैं। और जहाँ पर ना स्त्री ना पुरुष किसी भी दोनों जाति का बोध नहीं होता उसको हम कौन सा लिंग बोलते हैं संस्कृत में? नपुंसकलिंग। ठीक है, तो नपुंसकलिंग में जो है वो पीछे शब्द के पीछे म लगता है और हलंत लगता है। ठीक है, और स्त्रीलिंग में क्या लगता है? विसर्गे लगती हैं, आ की मात्रा आती है और कई जगह पर बड़ी की मात्रा लगती है। विसर्गे संज्ञा शब्दों के पीछे विसर्गे लगती है। एक चीज़ ये आपने याद रखनी है। तो आपको ये चीज़ हमेशा याद रखनी है और इससे जो है आपको संस्कृत में पढ़ने में और लिखने में बहुत सुविधा हो जाएगी। तो आज यहीं पर हमारा पाठ ख़त्म होता है ये, फिर मिलेंगे कल। धन्यवाद।